हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं रुहेलखंड यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड कॉलेज में होने वाले एडमिशन के बारे में। नए एडमिशन जो है वो आपके कब से स्टार्ट हो सकते हैं। वैसे तो अभी तक यूनिवर्सिटी की तरफ से ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है, लेकिन जिन स्टूडेंट्स ने अभी इंटरमीडिएट का जो एग्ज़ाम है कंप्लीट कर लिया, उनके रिज़ल्ट वगैरह आ गए हैं, तो वो स्टूडेंट्स अभी वेट कर रहे हैं काफ़ी समय से कि उनके जो एडमिशन है वो कब से स्टार्ट हो जाएंगे। अगर आप भी यूजी या फिर पीजी कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो मेरे साथ वीडियो में एंड तक बने रहेगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने इधर फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए। आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं यूजी और पीजी कोर्सेज में आपके एडमिशन के बारे में, जिसमें आपका अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में BA, BSc, BCom, BBA, BCA, ठीक है, वीएलएलबी, ये सारे एडमिशन्स होंगे। इनमें किसी भी तरह का आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं देना होता है। डायरेक्टली यूनिवर्सिटी आपके ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म फिल करवाएगी और आपके जो एडमिशन है, जो भी डेट यूनिवर्सिटी की तरफ से बताई जाएगी उस डेट में आपके जो एडमिशन है वो स्टार्ट हो जाएंगे। संभवतः आप मानकर चलिए कि जून में आपके जो ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म है वो यूनिवर्सिटी की तरफ से जारी कर दिए जाएंगे। अभी सीबीएसई बोर्ड का जो रिज़ल्ट है इंटरमीडिएट का वो जारी नहीं हुआ है, बाकी यूपी बोर्ड का रिज़ल्ट आ चुका है और भी जो बोर्ड है उनका रिज़ल्ट अभी नहीं आया है। अभी फ़िलहाल केवल यूपी बोर्ड का ही रिज़ल्ट जारी हुआ है। तो और भी एक दो बोर्ड के रिज़ल्ट जैसे ही आ जाते हैं, मान के चलिए सीबीएसई बोर्ड का रिज़ल्ट आने के जस्ट बाद आपके जो एडमिशन है वो यूनिवर्सिटी ओपन कर देगी, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट्स इंटरमीडिएट एग्ज़ाम कंप्लीट कर लेंगे यानी कि पास कर लेंगे, वो सारे स्टूडेंट्स अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं। इसके साथ ही पीजी कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए आपको पता ही होगा यूजी कोर्स कंप्लीट होना चाहिए आपका, तो उसके लिए यूनिवर्सिटी का अलग-अलग रूल्स हैं। कुछ कोर्सेज में आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, जैसे कि यहाँ पर आप मानकर चलिए बीएड में तो आपको पता ही होगा स्टेट लेवल का एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है। बीएड लेवल को आप छोड़ दीजिए यहाँ पर, वो तो सभी को पता है। उसमें स्टेट लेवल का एंट्रेंस एग्ज़ाम है जिसमें आपका जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो पंद्रह जून को कराया जा रहा है, ये आपको जानकारी होना चाहिए। बाकी जो यूनिवर्सिटी के कुछ कोर्सेज़ हैं, जैसे कि हो गया आपका एमएससी, अभी दो तीन साल से एमएससी में एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं हो रहा है, डायरेक्ट मेरिट बेस पर एडमिशन हो रहा है। लेकिन अगर यूनिवर्सिटी चाहे तो एमएससी में भी एंट्रेंस एग्ज़ाम करा सकती है, यूनिवर्सिटी की मर्जी है, क्योंकि दो तीन साल पहले जो एडमिशन होते थे वो एंट्रेंस एग्ज़ाम से ही होते थे। बाकी एमएड में आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा, ठीक है, और एलएलबी में भी आपका जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो हो सकता है। इसके अलावा एलएलएम, ठीक है, एलएलएम में भी आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम हो सकता है और वीएलएड में भी आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम हो सकता है। वीएलएड में भी दो तीन साल से एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं हुआ है, ठीक है। तो बाकी जो पीजी कोर्सेज में एंट्रेंस एग्ज़ाम वाले कोर्सेज होंगे उनके यूनिवर्सिटी अलग फॉर्म फिल कराएगी, ठीक है। और जो विदाउट एंट्रेंस एग्ज़ाम वाले फॉर्म होंगे, जैसे कि मान के चलिए आपने एम ए में एडमिशन लेना है या एम कॉम में एडमिशन लेना है, ठीक है, तो ये जो कोर्सेज हैं इसमें एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं होता है, इनमें डायरेक्ट एडमिशन होता है, तो इनकी भी डेट आपकी यूजी कोर्सेज के साथ में ही होगी। बाकी जिन स्टूडेंट जिन कोर्सेज में इंट्रेंस एग्ज़ाम कराए जाएंगे उनकी जो डेट है उनके फॉर्म्स अलग होंगे, उनकी डेट्स भी अलग होंगी, ठीक है। बाकी यूनिवर्सिटी की तरफ से जैसी अपडेट आएगी, आप मान के चलिए जून में आपके जो ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म है वो आ जाएंगे और आपको बता दिया जाएगा कि इस तरह से आपको अपना जो एडमिशन फॉर्म है उसे फिल करना होगा। आप अपनी जो तैयारी है वो अच्छे से करके रखें, सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह, ठीक है। जो भी आपका कास्ट सर्टिफिकेट या डोमिसाइल सर्टिफिकेट होता है वो सारे डॉक्यूमेंट्स आप रेडी रखें। बाकी जैसे ही सीबीएसई बोर्ड का इंटरमीडिएट का रिज़ल्ट आ जाता है उसके बाद यूनिवर्सिटी एडमिशन की प्रोसेस जो है वो स्टार्ट करा देगी। बाकी दोस्तों अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर ऐड हो सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम चैनल की लिंक वीडियो के कमेंट बॉक्स में दी गई है। इसके अलावा हमारे ब्लॉग चैनल की लिंक भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में दी गई है, वहाँ से ब्लॉग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.